है गरेई और फोडियू में आपको ना तो कोई एपलिकेशन के बारे में बताऊनगा को अभी बताऊंगा अब ड़की ये तीन सेटिंग्स आपके मुबाइल में ही हैं बस आपको पता नहीं है कि ये सेटिंग्स आपको ओनका से करनी है तो दोस्तों आपको बस करना इतना है कि जैसे जैसे मैं यह settings on करते रहूँगा आपको वैसे वैसे अपने mobile में इन settings को on कर लेना है तो चलिए वीडियो को start करते हैं तो दोस्तों इसके लिए आपको इस वीडियो को like करना है और यो जो रेडिकलर के जो subscribe उटन है इसे दबा कर मेरे चनल subscribe कर लेना है और बगल में जो घंटी का icon है इसे भी प्रेस कर देना है ताकि मेरी आने वारी नए वीडियो को notification आपको मिल जाए और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख पाए तो चलिए आपको पहली settings के बारे में बता देता हूँ आपको जाना है play store में play store में जाने के बाद आपको search करना है booster booster search करने के बाद आपके समयने बहुत सारे booster आ जाएंगे जैसे कि cleaner booster, super phone cleaner, speed booster आपको कोई भी booster install नहीं करना है आपके mobile में कोई भी booster install हो आपको simple उसे यहाँ जाकर uninstall कर देना है जैसे कि आपको कोई भी booster install हो आपका phone में आपको simple उसे uninstall कर देना है क्योंकि booster आपके mobile की storage को तो full करते हैं बलकि आपके phone को hang भी करते हैं तो आपको simple करना क्या है आपको इनको uninstall करना है तो ये तो होगे पहली settings अब चलते हैं दूसरी शेटिक्स के आब हमागे हैं दूसरी शेटिंग निकीड में आपको play store open कर ना ऑफन करने के बाद आपको three-line पखल करने पर है तरियंद फे checklist करने के बाद है। जाना है settings में settings में जाने के बाद आपको यह जो 30 नमबर पर लिका है auto update apps इस पर click करना है और आपको यहां से over wifi only यह लिका है और do not auto update apps आपको simple इस पर don't auto update apps पर click करना है क्योंकि आपके जो application है वो update आने के बाद ही automatically install होने शुरू जाती है यानि कि update होना शुरू हो जाता है जिसके कारण आपको mobile hang होने लगता है और stories full होने लगती है तो दोस्तों जब कर भी आपके mobile में किसी भी application की update आए तो आप सीथर जाकर play store से उसको update कीजिए क्योंकि ऐसा करने से आपके mobile की कभी भी stories full नहीं होगी और आपके mobile hang नहीं होगा और आपके mobile कभी भी गरम नहीं होगा तो दोस्तों चलते हैं तीसरी और आखरी settings की और दोस्तों आपको तीसरी settings के जानने के लिए आपको जाना है settings में setting में जाने के बाद आपको जाना है about में about में click करने के बाद आपको MIUI version यह जो लिखावाया है या आपको mobile में build number लिखाएगा आपको simple इस पर click करना है 7 बार यानि कि 7 बार आपको उसको tap करना है तो यहां से आप जब 7 बार इस पर tap करेंगे तो आपका developer option आ जाएगा यानि कि developer option इसमा आने के बाद आपको एक setting आएगी आपको उसमें जाना है आपको जाना है additional setting में setting में जाने के बाद नीचे जाना है scroll करना है और यहां से developer option open हो जाएगा आपको simple इस पर tap करना है इस पर click करने के बाद आपको जाना है नीचे scroll करना है नीचे जाना है और नीचे जाना है तो दोस्तों आपको दिखाए दिरागा Windows Animation Scale Transition Animation Scale और Animation Duration Scale आपको simple इस पर पहले वाल पर click करना है और 5X पर click कर देना है यहां से भी दूसरे वाले option पर भी क्लिक करना है आपको इस पर भी 5X पर क्लिक कर देना है और animation duration scale को भी 5X पर क्लिक कर देना है इससे होगा क्या आपका mobile की speed देज़ जाएगी आपका mobile hang नहीं होगा तो दोस्तों यह थी इस वीडियो की आखरी रही setting जो आपको मैंने बता दी है तो दोस्तों मैंने आपको तीनो settings बता दी है अगर आप इन तीनो settings को on कर लेते हैं तो आपका mobile कभी भी hang नहीं होगा आपका mobile कभी भी गरम नहीं होगा और कभी भी आपके mobile की storage फुल नहीं होगी तो दोस्तो आप भी वीडियो कैसे लगी प्लीज कमेंट करके जुरूर बताएं मिलते हैं दोस्तो नई वीडियो में तब तक के लिए बाई दोस्तो